नमस्कार, Dharm Gyan में एक बार फिर हमारे दर्शकों का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ कविता राणा। ड्रैगन के घर से पूरी दुनिया में फैले कोविड-19 से लोग कितने परेशान हैं, इसका अंदाज़ा घरों में कैद लोगों की हालत से साफ लगाया जा सकता है। एक तरफ दिन पर दिन बढ़ते डरावने आंकड़े और दूसरी तरफ कोरोना का खौफ। छः महीने बीत चुके हैं लेकिन अभी तक कोरोना से समूची दुनिया छुटकारा नहीं पा सकी है। एक तरफ दुनिया के बड़े-बड़े वैज्ञानिक इसकी दवा खोजने में जुटे हुए हैं, आए दिन तमाम तरह के परीक्षण किए जा रहे हैं ताकि वक्त रहते इसकी वैक्सीन मिल सके। वहीं दूसरी तरफ आम आदमी मन में आशा की जोत जलाए ऊपर वाले से इस विपदा से बाहर निकलने की मनौती मांग रहा है। कर्म सर्वोपरि है, लेकिन जब कर्म के साथ भक्ति जुड़ जाए तो वो संगम शक्ति में तब्दील हो जाता है। कोविड-19 के खिलाफ छिड़ी जंग में पीएम मोदी की कोशिशों से हर कोई वाकिफ है। पीएम मोदी हर वो कोशिश कर रहे हैं ताकि देश के नागरिक कोरोना के प्रकोप से बच सकें। लेकिन क्या आप जानते हैं, जो पीएम मोदी काम के आगे सब कुछ भूल जाते हैं, यहाँ तक कि घंटों काम करने के बाद महज 3 से 4 घंटे ही सोते हैं, वो उतना ही शिव की भक्ति में लीन भी रहते हैं। भगवान शिव के प्रति उनका अगाध प्रेम किसी से छुपा नहीं है। तभी तो जब साल 2014 में पहली बार प्रधानमंत्री की उम्मीदवारी ठोकी, तब शिव की नगरी Varanasi को अपना संसदीय क्षेत्र चुना। प्रधानमंत्री बनते ही Varanasi में विराजमान बाबा Kashi Viswanath के दर्शन किए और इसके बाद तो शिव के प्रति पीएम मोदी की भक्ति हर किसी को देखने को मिली। अब तक के अपने राजनीतिक करियर में पीएम मोदी ने कभी भी शिव के दर्शनों का कोई भी मौका नहीं छोड़ा। प्रधानमंत्री बनते ही साल 2014 में जब नेपाल का दौरा किया तो वहां के पशुपतिनाथ में महादेव का रुद्राभिषेक किया। जो कि पीएम मोदी गुजरात के ही रहने वाले हैं, इसलिए सोमनाथ मंदिर से उनका बड़ा पुराना संबंध है। बतौर पीएम साल 2017 में उन्होंने सोमनाथ मंदिर में आरती की। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर के प्रसिद्ध लिंगराज मंदिर में शिव की आराधना की। koyambattur में शिव की 112 फुट ऊंची विराट प्रतिमा का अनावरण किया। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत में ही पीएम मोदी की शिव भक्ति दिखती हो, बल्कि विदेशी सरजमी पर भी पीएम मोदी शिव की आराधना से चूकते नहीं हैं।
साल 2018 में ओमान गए तो वहां के 125 साल पुराने शिव मंदिर में पूजा अर्चना की। और ऐसा भी नहीं है कि शिव के प्रति पीएम मोदी की श्रद्धा प्रधानमंत्री बनने के बाद बढ़ी हो या फिर जगी हो। Kedarnath से तो पीएम मोदी का मोह बहुत पुराना है। पीएम बनने के बाद वो कई मौकों पर Kedarnath पहुंचे, लेकिन राजनीति में कदम रखने से पहले ही Kedarnath धाम में मौजूद गुफा में उन्होंने कई महीनों तक साधना की। वहीं बतौर मुख्यमंत्री साल 2011 में उन्होंने महाकाल के मंदिर पहुंचकर तकरीबन एक घंटे तक विशेष पूजा की। और ऐसा भी नहीं है कि पीएम मोदी सिर्फ शिव भक्त हैं। पीएम मोदी ये बखूबी जानते हैं कि शक्ति के बिना शिव अधूरे हैं, इसलिए शक्ति की आराधना भी वो कभी नहीं करना भूलते हैं। जब जब Navratre आते हैं तब तब पूरे नौ दिनों तक व्रत रख शक्ति की उपासना करते हैं, फिर चाहे देश में हो या फिर विदेशी सरजमी पर। वैष्णो देवी से लेकर माँ कामाख्या के दरबार में वो हमेशा से शक्ति को पूजते हुए नजर आए। अब अब इसे भगवान शिव के प्रति पीएम मोदी की भक्ति समझिए, जिसके चलते पीएम मोदी को देश की जनता ने दो बार सत्ता पर बिठाया। अब ये देखना बाकी है कि शिव के आशीर्वाद के साथ कोरोना के खिलाफ पीएम मोदी की कोशिशें कब रंग लाती हैं।
मेरे प्यारे देशवासियो, नमस्कार। कोरोना के प्रभाव से हमारी मन की बात भी अछूती नहीं रही है। जब मैंने पिछली बार आपसे मन की बात की थी, तब पैसेंजर ट्रेनें बंद थी, बसें बंद थी, हवाई सेवा बंद थी। इस बार बहुत कुछ खुल चुका है। श्रमिक स्पेशल ट्रेनें चल रही हैं, अन्य स्पेशल ट्रेनें भी शुरू हो गई हैं। तमाम सावधानियों के साथ हवाई जहाज उड़ने लगे हैं। धीरेधीरे उद्योग भी चलना शुरू हुआ है। यानी अर्थव्यवस्था का एक बड़ा हिस्सा अब चल पड़ा है, खुल गया है। ऐसे में हमें और ज्यादा सतर्क रहने की आवश्यकता है। दो गज की दूरी का नियम हो, मुंह पर मास्क लगाने की बात हो, हो सके वहां तक घर में रहना हो, ये सारी बातों का पालन, उसमें जरा भी ढिलाई नहीं बरतनी चाहिए। देश में सबके सामूहिक प्रयासों से कोरोना के खिलाफ लड़ाई बहुत मजबूती से लड़ी जा रही है। जब हम दुनिया की तरफ देखते हैं तो हमें अनुभव होता है कि वास्तव में भारतवासियों की उपलब्धि कितनी बड़ी है। हमारी जनसंख्या ज्यादातर देशों से कई गुना ज्यादा है। हमारे देश में चुनौतियाँ भी भिन्न प्रकार की हैं, लेकिन फिर भी हमारे देश में कोरोना उतनी तेजी से नहीं फैल पाया जितना दुनिया के अन्य देशों में फैला। कोरोना से होने वाली मृत्यु दर भी हमारे देश में काफी कम है। जो नुकसान हुआ है उसका दुख हम सबको है, लेकिन जो कुछ भी हम बचा पाए हैं वो निश्चित तौर पर देश की सामूहिक संकल्प शक्ति का ही परिणाम है। इतने बड़े देश में हर एक देशवासी ने खुद इस लड़ाई को लड़ने की ठानी है। ये पूरी मुहिम पीपल ड्रिवन है। साथियों, देशवासियों की संकल्प शक्ति के साथ एक और शक्ति इस लड़ाई में हमारी सबसे बड़ी ताकत है, वो है देशवासियों की सेवा शक्ति। वास्तव में इस महामारी के समय हम भारतवासियों ने ये दिखा दिया है कि सेवा और त्याग का हमारा विचार केवल हमारा आदर्श नहीं है, बल्कि भारत की जीवन पद्धति है। और हमारे यहाँ तो कहा गया है, सेवा परमो धर्मः। सेवा स्वयं में सुख है, सेवा में ही संतोष है। आपने देखा होगा कि दूसरों की सेवा में लगे व्यक्ति के जीवन में कोई डिप्रेशन या तनाव कभी नहीं दिखता। उसके जीवन में, जीवन को लेकर उसके नजरिए में भरपूर आत्मविश्वास, सकारात्मकता और जीवंतता प्रतिपल नजर आती है। साथियों, हमारे डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ, सफाई कर्मी, पुलिसकर्मी, मीडिया के साथी, ये सब जो सेवा कर रहे हैं उसकी चर्चा मैंने कई बार की है। मन की बात में भी मैंने उसका जिक्र किया है। सेवा में अपना सब कुछ समर्पित कर देने वाले लोगों की संख्या अनगिनत है। ऐसे ही एक सज्जन है तमिलनाडु के सी मोहन। सी मोहन जी मदुरै में एक सैलून चलाते हैं। अपनी मेहनत की कमाई से इन्होंने अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए 5 लाख रुपए बचाए थे, लेकिन इन्होंने ये पूरी राशि इस समय जरूरतमंदों, गरीबों की सेवा के लिए खर्च कर दी। इसी तरह अगरतला में ठेला चलाकर जीवन यापन करने वाले गौतम दास जी अपनी रोजमर्रा की कमाई की बचत में से हर रोज दाल चावल खरीदकर जरूरतमंदों को खाना खिला रहे हैं। पंजाब के पठानकोट से भी एक ऐसा ही उदाहरण मुझे पता चला। यहाँ दिव्यांग भाई राजू ने दूसरों की मदद से जोड़ी गई छोटी सी पूंजी।
से तीन हजार से अधिक मास्क बनवाकर लोगों में बांटे। भाई राजू ने इस मुश्किल समय में करीब 100 परिवारों के लिए खाने का राशन भी जुटाया। देश के सभी इलाकों से वीमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप के परिश्रम की भी अनगिनत कहानियाँ इन दिनों हमारे सामने आ रही हैं। गाँवों में, छोटे कस्बों में हमारी बहनें, बेटियाँ हर दिन हजारों की संख्या में मास्क बना रही हैं। तमाम सामाजिक संस्थाएँ भी इस काम में इनका सहयोग कर रही हैं। साथियो, ऐसे कितने ही उदाहरण हर दिन दिखाई और सुनाई पड़ रहे हैं। कितने ही लोग खुद भी मुझे नमो ऐप और अन्य माध्यमों के जरिए अपने प्रयासों के बारे में बता रहे हैं। कई बार समय की कमी के चलते मैं बहुत से लोगों का, बहुत से संगठनों का, बहुत सी संस्थाओं का नाम नहीं ले पाता हूँ। सेवा भाव से लोगों की मदद कर रहे ऐसे सभी लोगों की मैं प्रशंसा करता हूँ, उनका आदर करता हूँ, उनका तहे दिल से अभिनंदन करता हूँ। मेरे प्यारे देशवासियो, एक और बात जो मेरे मन को छू गई है, वो है संकट की इस घड़ी में इनोवेशन। तमाम देशवासी गाँवों से लेकर शहरों तक, हमारे छोटे व्यापारियों से लेकर स्टार्टअप तक, हमारी लैब्स कोरोना के खिलाफ लड़ाई में नएनए तरीके ईजाद कर रहे हैं, नएनए इनोवेशन कर रहे हैं। जैसे नासिक के राजेंद्र यादव का उदाहरण बहुत दिलचस्प है। राजेंद्र जी नासिक में सतना गाँव के किसान हैं। अपने गाँव को कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए उन्होंने अपने ट्रैक्टर से जोड़कर एक सैनिटाइजेशन मशीन बना ली है और ये इनोवेटिव मशीन बहुत प्रभावी तरीके से काम कर रही है। इसी तरह मैं सोशल मीडिया में कई तस्वीरें देख रहा था।